Hello friends, आप देख रहे हैं अपना favourite YouTube channel Gyanchandr fabrication और मैं हूं Gyanchandr, स्वागत करता हूं आप सभी का। Doston यहां पर आप लोग देख रहे हैं कि मैंने एक cooler का stand बनाया है जिसकी लंबाई जो है कि 27 इंची और चौड़ाई जो है कि 25 इंची है, मतलब कि 27 बाई 25 का है। तो दोस्तों हालांकि कूलर बनाना जैसे कोई कठिन काम नहीं है, वो तो आप लोग भी कर सकते हैं। इसमें जो मेन चर्चा मैं करने वाला हूं वो करने वाला हूं यहाँ पर जो नीचे गरारी लगी हुई है इसकी। दोस्तों वैसे तो कूलर एक जगह अस्थाई रखने वाली चीज़ है, लेकिन कभी कभी होता क्या है कि जैसे कुछ लोग जो होते हैं कि घर के बाहर जैसे कहीं पर सोना चाहते हैं, कहीं खटिया इधर करके सोते हैं, कहीं उधर करके सोते हैं। तो मान लीजिए कुछ लोग ऐसे होते हैं कि जो कूलर को इधर उधर ले जाना चाहते हैं तो उसे टिकाना पड़ता है। तो दोस्तों जैसे कि कूलर को स्टैंड पर रखने के बाद टिकाना न पड़े तो उसके लिए दोस्तों मैंने इसे यहाँ पर देखिए नीचे जैसे चक्का लगाया है। अगर मैं इसे उलट करके एक बार आपको दिखा दूँ पहले तो आप लोग देखिए इसकी खासियत दोस्तों ये होती है कि ये जो है ये मार्केट में जो है कि 60-70 रुपए के आसपास की मिलती है। और देखिए जब ये कूलर को घिसा जाता है ना, किसी भी डायरेक्शन में घिसा जाता है तो ये आराम से उस डायरेक्शन में मुड़ जाता है, पहली बात। और दूसरी बात इसमें देखिए गरारी लगी है जो कि स्मूथली जो है कि कूलर का भार उठाए रहती है और आराम से चलती है। और दोस्तों यहाँ पर आप लोग देखिए जैसे इसे मैंने वेल्डिंग कर दिया है, आप लोग देख रहे हैं यहाँ पर जैसे कि ये जो नीचे का है, अगर लकड़ी उकड़ी में जैसे इसे जाम करना होता है तो वहाँ पर स्क्रू से कसा जाता है, लेकिन यहाँ चूंकि लोहे का है तो यहाँ पर जैसे मैंने वेल्डिंग कर दिया है, मतलब ये नीचे का पैसे वेल्डिंग हो गया है। और यहाँ पर देखिए स्मूथली इस तरह से घूम रहा है, आप लोग देख सकते हैं कुछ इस प्रकार से। तो इसे अगर मैं सीधा करके थोड़ा सा आप लोगों को दिखा दूं अगर चला करके, तो आप लोग देख लीजिए कि ये किस तरह से चलता है। जैसे कि मान लीजिए अगर किसी को भी ले जाना है तो जैसे इस तरह से करके अपना आराम से जैसे फर्श पर है तो आराम से जैसे इसे खींच सकता है। ये किसी भी डायरेक्शन में आराम से मुड़ जाता है और आराम से जैसे चल सकता है। ये देखिए ये कितनी आराम से इधर उधर जैसे कि आप लोग देख रहे हैं कि ये जा रहा है कुछ इसी प्रकार से। तो आप लोग भी जैसे कि जब भी किसी का कूलर का स्टैंड बनाए तो ये जैसे मार्केट में ज़्यादा प्राइस नहीं मिलता, 60-70 रुपये के आसपास का मिलता है। आप उसे क्लाइंट से जैसे बात करके आप जैसे इसे भी लगा सकते हैं। और आप जैसे इसे सेट करने के बाद कम से कम जैसे 100-100 रुपये प्रत्येक चक्के के मतलब आप ले सकते हैं। तो दोस्तों यही बताना था, उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। और कैसी है कूलर का स्टैंड आप लोग ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। तो अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में किसी नई जानकारी के साथ, तब तक दीजिए इजाज़त, नमस्कार।